आज हम बात करेंगे घोस्ट स्टेशन मूवी की। कहानी की शुरुआत में मेट्रो चल रही होती है, एक मोड़ से दूसरे मोड़, यह आखिरी मेट्रो होती है। एक लड़का स्टेशन में मेट्रो का इंतज़ार कर रहा होता है, तभी उसकी नज़र काले कपड़े पहनी हुई लड़की पर पड़ती है, जो टेढ़ी मेढ़ी हो रही होती है, सीधी खड़ी भी नहीं हो पा रही होती है। लड़का मन में सोचता है, इतनी पीते क्यों हैं, जब संभाल नहीं सकते। वो चुपके से लड़की की फ़ोटो खींच के सोशल मीडिया में पोस्ट करता है। थोड़ी देर बाद जब वो अपनी पोस्ट को चेक करता है तो उसमें लोग फ़ोटो को भूत की बातों से जोड़ रहे होते हैं। लड़का डर जाता है और लड़की को देखता है। वो खंबे से अपना सर मार रही होती है। लड़का और डर जाता है। थोड़ी देर बाद अचानक से लड़की गायब हो जाती है। स्टेशन में पूरा सन्नाटा होता है। अचानक से मेट्रो में घुसने वाले दरवाजे खुल जाते हैं। लड़का पटरी में देखता है, उसको कुछ अजीब सा दिखता है। वो और पास से देखना चाहता है। तभी दरवाज़ा बंद हो जाता है और लड़का मर जाता है। लड़का युंग से बोलता है कि ये जिसकी फ़ोटो है वो लड़का है, लड़की नहीं, और तुमने उसकी फ़ोटो बिना उसकी परमिशन के लिए। रेलवे स्टेशन में युंग उस मॉडल को देखती है, बोलती है, तुम्हारी बॉडी बहुत फिट है, क्या मैं तुम्हारी फ़ोटो ले सकती हूँ एक आर्टिकल के लिए? वो लड़के की तरह दिखने वाली मॉडल पोज देती है। इधर ऑफ़िस में लड़का बोलता है कि उस वक्त वो आदमी पूरी तरह से नशे में था, उसको मंजूरी नहीं कह सकते। जज दोनों को चुप होने के लिए कहती है, किमना से कहती है कि तुम माफ़ी मांग सकती हो या फिर सेटलमेंट कर सकती हो। किमना अपनी बॉस को बताती है, बॉस कहती है कि ये उसकी ज़िम्मेदारी है, वो खुद इससे निपटे, या तो पचास हज़ार दे दे या माफ़ी मांग ले। किमना चोईवान को बोलती है कि वो लड़की जैसे दिखने वाले लड़के ने प्रेस एसोसिएशन में मेरी शिकायत करी है और पचास हज़ार मांग रहा है तो मुझे उसका नंबर दो। चोईवान कहता है, मेरे पास तो उसका नंबर नहीं है। किमना चोईवान और उनका दोस्त सीढ़ी में बैठे होते हैं। किमना चोईवान से कहती है, अगर वो लड़का फिर से मिले तो मुझे कॉल कर देना। किमना कहती है, मेरी ज़िंदगी में कुछ भी आसान नहीं रहा। चोईवान कहता है, तुम्हारी नौकरी है, घर है। किमना बोलती है, वो तो मैंने अपने पापा से पैसे उधार लिए हैं, वो भी देने हैं। उनका दोस्त किमना को बताता है, कल रात को एक आदमी स्टेशन में मर गया। किमना कहती है, मैंने एडिटर को उस ओक्सो प्लेटफॉर्म के बारे में बताया था, पर उसको ये सुसाइड बिल्कुल नहीं लगता। लड़का बोलता है, ये कुछ और है। चोईवान कहता है, बस कर यार। दोस्त कहता है, क्या हुआ? चोईवान कहता है, मुझे उस बारे में बात नहीं करनी है। वॉन बताता है कि ड्यूटी में जब वो गया तो स्क्रीन पर देखा कि एक आदमी पुराने स्टेशन पर है। तभी कैमरा बंद हो गया। चीफ कहता है, चोईवान तुम वहाँ जाओ और उस आदमी को वहाँ से हटाओ, कहीं कोई दुर्घटना न हो जाए। वॉन भागते हुए जाता है। वो आदमी पटरी के बीच में खड़ा होता है। वॉन उसे हटने को कहता है। तभी उसकी नज़र पटरी के साइड में एक बच्चे पर पड़ती है। उनका दोस्त पूछता है, क्या ये भूत की कहानी बन सकती है? किमना कहती है, इसके अलावा कोई और विटनेस होता तो शायद बात बन सकती थी। वॉन कहता है, हमारे डायरेक्टर ने भी देखा ये सब होते हुए। किमना एक आदमी का इंटरव्यू कर रही होती है, जो लाशों में लेप लगाने का काम करता है। वो बताता है, जब मैंने ये काम शुरू किया, उस वक्त ओक्सू स्टेशन बन रहा था।
मैंने जिस पहली बॉडी में लेप लगाया था, वो ऑक्सू स्टेशन में ही दुर्घटना में मरा था। उसके शरीर के कई टुकड़े हो गए थे। किमना पूछती है कि मैंने सुना आपने उस लड़के को देखा था। उस जगह पर आदमी कॉफ़ी का एक घूंट लेता है और सोचने लगता है। वो ट्रेन के पास बैठा होता है। ट्रेन में खून के धब्बे साफ़ दिख रहे होते हैं। वो ट्रेन से लाश के टुकड़े एक प्लास्टिक में डाल रहा होता है। तभी पत्थर में टक टक की आवाज़ आती है। वो सीढ़ी के नीचे देखता है। वहाँ एक बच्चा छुपा होता है। वो उस बच्चे से पूछता है, क्या नाम है तुम्हारा? बच्चा उसको एक गत्ते का टुकड़ा दिखाता है, जिसमें वन टू वन वन लिखा होता है। तभी स्टेशन मास्टर उसको आवाज़ देता है, यहाँ आओ, यहाँ बॉडी का बड़ा टुकड़ा है। वो बोलता है, ठीक है। वापस सीढ़ी के नीचे देखता है, बच्चा गायब होता है। किमना बोलती है, इसका मतलब उसका नाम एक नंबर है। बुड्ढा कहता है, उसने सर हिलाया था। चोईवान किमना को फ़ोन करता है। किमना बोलती है, क्या तुम मुझे वो वीडियो रिकॉर्डिंग दे सकते हो? तुम्हारा नाम नहीं आएगा। प्लीज़, ये आर्टिकल वायरल हो जाएगा। किमना एक डिटेक्टिव से पूछती है कि इन्वेस्टिगेशन में बच्चों का कोई ज़िक्र नहीं है, जबकि फ्यूनरल डायरेक्टर ने उसे देखा था। डिटेक्टिव कहता है, झूठ है, वो पागल हमेशा नशे में रहता है, उसका यकीन मत करो। किमना कहती है, एक सबवे क्लर्क ने भी उसे देखा था। डिटेक्टिव कहता है, इस बात को भूत की कहानी बनाने की कोशिश मत करो, एक रिपोर्टर की तरह काम करो। और डिटेक्टिव चला जाता है। वॉन बिस्तर में लेटकर उस स्टेशन वाली घटना को सोच रहा होता है, फिर उठकर मुँह धोता है, नल बंद करता है, अजीब सी आवाज़ आने लगती है। वो देखने जाता है, पूछता है, कोई अंदर है? कोई जवाब नहीं आता है। चोईवान बोलता है, अगर कोई परेशानी है मुझे बताओ, मैं दरवाज़ा खोल रहा हूँ। बोलते हुए दरवाज़ा खोलने के लिए बढ़ता है। दरवाज़ा अचानक ज़ोर ज़ोर से हिलने लगता है। चोईवान डर के पीछे हटता है। तभी हल्के से दरवाज़ा खुलता है। अंदर से उसका दोस्त हँसते हुए निकलता है। वॉन गुस्सा हो जाता है और गुस्सा होकर चला जाता है। उसका दोस्त देखता है शीशे पर वन ज़ीरो वन थ्री लिखा है। वॉन ऑफ़िस में होता है। चीफ कहता है, कल से तुम नाइट शिफ्ट में हो, दुर्घटना के बाद काम बहुत बढ़ गया है। वॉन पेन ड्राइव में सीसीटीवी रिकॉर्डिंग डालता है और ऑफ़िस से बाहर आता है। जैसे ही पलटता है उसके सामने एक आदमी अजीब सी हालत में होता है, जो मुझे माफ़ करना, मुझे माफ़ करना बोलते हुए जा रहा होता है। वॉन किमना को वीडियो देता है और बताता है कि कंडक्टर स्टेशन में पागलों की तरह घूम रहा था। वो कहता है उसको दुर्घटना की जगह में देखकर अजीब लगा। किमना पूछती है, वो अब भी वहीं है? वॉन कहता है कि हाँ, वो प्लेटफॉर्म की तरफ़ गया है। किमना उससे मिलने के लिए प्लेटफॉर्म में जाती है। कंडक्टर के साथ काले कपड़ों में एक औरत बैठी होती है। वो किमना को देखते ही उठ के चली जाती है। कंडक्टर बेसुध सा बैठा होता है। किमना बोलती है, क्या मैं आपका इंटरव्यू ले सकती हूँ? फिर किमना बोलती है, दुर्घटना के बाद से आप यहीं हैं, इसकी कोई वजह? कंडक्टर बोलता है, वो वहां से जाता ही नहीं है। कंडक्टर शीशे की तरफ़ इशारा करता है। शीशे में खून से लथपथ बच्चा कंडक्टर के गले से लटका होता है, पर वो सिर्फ़ कंडक्टर को ही दिख रहा होता है।
कंडक्टर ने खुजली कर करके अपने गले की खाल निकाल दी होती है। किमना फिर पूछती है, दुर्घटना के समय वो एक ही आदमी था या वहाँ कोई और भी था? कंडक्टर उस सीन को याद करते हुए कहता है, नहीं, वहाँ दो लोग थे। किमना पूछती है, आप ठीक तो है ना? कंडक्टर उठकर चल देता है। किमना भी उसके पीछे जाती है। कंडक्टर नीचे सीढ़ी की तरफ़ जाता है। किमना को फ़ोन आता है कि ये स्टोरी हिट होगी। बॉस ने कहा है, जल्दी छापो। किमना कहती है, मुझे एक और काम है, वो करके छाप दूँगी। वो सीढ़ियों से उतरते हुए नीचे पहुँचती है। दरवाज़ा ज़ोर से बंद होता है। अंदर पानी के टप टप करके टपकने की आवाज़ आ रही होती है। कंडक्टर दीवार की तरफ़ मुँह करके खड़ा होता है। किमना पूछती है, क्या आप मुझे उस नंबर का मतलब बता सकते हो जो आपने प्लेटफॉर्म पर बताया था? कंडक्टर कहता है, मुझे कहना होगा, मुझे कहना होगा। क्या तुम कहोगी? बताओ, तुम कहोगी। किमना डर जाती है। डरते डरते उसकी पीठ की तरफ़ हाथ बढ़ाकर पूछती है, आप ठीक तो है? वो कंडक्टर पलटता है, उसका मुँह पूरा छिला होता है और वो चिल्ला के कहता है, बताओ ना मुझे। किमना मेट्रो में होती है। सब लोग उसका आर्टिकल मोबाइल में पढ़ रहे होते हैं। किमना खुश होती है, तभी मेट्रो में अनाउंसमेंट होती है। अगला स्टेशन है ओक्सू स्टेशन। मेट्रो रुकती है, दरवाज़ा खुलता है, लोग उतरते हैं। किमना जैसे ही दरवाज़ा पार करने वाली होती है, कोई उसके पैर पकड़ लेता है। वो नीचे देखती है, नीचे खून से लथपथ बच्चा उसको देख रहा होता है। एक लेडी केक लेकर आती है। किमना कहती है, पर मेरा बर्थडे नहीं है। स्टाफ कहता है, तेरा आर्टिकल वायरल हो गया है। बॉस पूछती है, किमना, क्या तुमने कंडक्टर का इंटरव्यू लिया था? कितने बजे लिया था? किमना कहती है हाँ मैंने लिया था, दस बजे लगभग। बॉस बताती है, वो नौ बजे मर चुका था। किमना स्टेशन में सीसीटीवी फुटेज देख रही होती है, जिसमें वो बेंच में अकेली बात कर रही होती है। वो फुटेज में कंडक्टर के लटकने का वीडियो भी देखती है। डिटेक्टिव कहता है, इस बार तुम सच में फंस गई हो। बॉस किमना को डांट रही होती है। तभी एक बंदा आता है, वो कहता है, जो मरा था उसकी बहन किमना से मिलना चाहती है। वो उसकी बहन के घर पहुँचती है। आप मुझसे क्यों मिलना चाहती थी? लड़की बताती है, मेरा भाई शेफ था, मुझे समझ नहीं आता वो वहाँ गया क्यों, शायद वो वहाँ कुआँ ढूँढने गया था, क्योंकि स्टेशन के बनने से पहले वहाँ कुआँ था जिसे बंद कर दिया गया था। उसके पिताजी भी ओक्सू स्टेशन खुलने से एक दिन पहले मारे गए थे। वो बताती है, हम भी वहीं थे, पर मुझे अच्छे से कुछ याद नहीं। जब याद करने की कोशिश करती हूँ तो बस कुआँ नजर आता है। क्यों उसकी मौत को सुसाइड बताया जा रहा है? किमना म्यूनिसिपल ऑफिस में जाकर रिकॉर्ड देखती है तो एक फोटो में कुआँ होता है, दूसरे में कुआँ नहीं होता है। वो फोटो लड़के की बहन को भेजती है, फिर फोन करती है, तुमने फोटो देखी? लड़की कहती है हाँ। लड़की कहती है, कुआँ मुझे अच्छे से याद है पर अनाथ आश्रम मुझे याद नहीं है। किमना लड़की को बोलती है, मुझे लगता है तुम्हारा भाई वहाँ कुआँ ही ढूँढने गया था। डायरेक्टर किमना को डायरी दिखाता है जिसमें मरे हुए लोगों की फोटो होती है। चोईवान देखता है कि डायरेक्टर के हाथ में भी खरोच के निशान है, तभी डायरेक्टर के गले में दो हाथ भी देखता है। मेरे पिता ने कहा था ओक्सू स्टेशन के पास कुछ तो बात है।
समर हिट गर्ल स्टेशन में लड़खड़ाते हुए चल रही होती है। लड़की टॉयलेट से निकलती है, वॉश बेसिन में पहुंचती है, मेकअप ठीक करने लगती है, लाइट जलने बुझने लगती है। वो बल्ब को देखती है, फिर जैसे ही नीचे देखती है, एक भयानक बच्चा उसके सामने बैठा होता है। डर के मारे उसकी चीख निकल जाती है, वो चिल्ला के अपना मुंह ढक लेती है। फिर जैसे ही अपने हाथों को हटाकर शीशा देखती है, लड़का उसके गाल को बुरी तरह से खरोच रहा होता है। सिक्योरिटी वाले को रेडियो में मैसेज आता है कि लेडीज टॉयलेट में किसी चिल्लाने की आवाज सुनाई दी है। गार्ड दरवाजे की तरफ बढ़ता है, नॉक करता है, कोई है, फिर नॉक करता है, सोचता है, नीचे से झांकता है, एक सड़ा हुआ चेहरा दिखता है, आंख खुलती है। गार्ड डर जाता है, भागने के लिए उठता है, मुड़ता है, सामने एक भयानक शक्ल की लड़की देखकर और डर जाता है, चीखता है, उसके कान के पास से हाथ आता है, लाइट जलती बुझती है। वॉन रो रहा होता है। युंग को बताता है कि गार्ड से मिलने के बाद बाहर सीढ़ियों में एक लड़की खड़ी थी जिसने 0816 का टैग पहना था। फिर रोते हुए अपने हाथ का खरोच दिखाता है। वॉन कहता है, ऐसी खरोच के बाद सारे मारे गए, अब मेरा नंबर है। लड़के की बहन बोलती है, मैं तुम्हें फोन करने ही वाली थी। युंग बोलती है कि तुम्हारे भाई के सामान में उसका फोन भी है। लड़की उसको फोन देती है। युंग फोन ऑन करती है, उसमें एक वीडियो होता है। युंग वीडियो चलाती है। वीडियो में लड़की का भाई ओक्सू स्टेशन में होता है। बोलता है, यहाँ से आगे जाने पर आप लोगों को वो गुफा मिलेगी। वो आगे जाता है, बोलता है, मैंने ढूंढ लिया। फिर वो बोलता है, ये क्या है? चोईवान बोलता है, ये तो हड्डियां लग रही है। युंग बोलती है, शायद वो बच्चे यहीं पर दफनाए गए होंगे। दोनों भागकर ओक्सू स्टेशन पहुंचते हैं और कैमरे से छुपकर आगे बढ़ने की सोचते हैं। टनल से होते हुए दोनों आगे बढ़ रहे हैं। चारों तरफ अंधेरा है। वॉन फोन निकालता है। युंग पूछती है, ये क्या कर रहे हो? वॉन बोलता है, मैं वीडियो बनाना चाहता हूँ। वो कैमरे को टनल की तरफ करता है। कैमरा फेस डिटेक्ट करता है। धीरे धीरे वो फेस डिटेक्शन पास आता जाता है। वॉन डरने लगता है। युंग पूछती है, क्या हुआ? वॉन कहता है, हमारे सामने कुछ तो है। अचानक वॉन को एक भयानक उल्टी लटकी हुई लड़की दिखती है। वॉन गिर जाता है, बहुत डरा होता है। मिट्टी के अंदर से कई सारे बच्चे निकलने लगते हैं। सबके चेहरे पर चोट के निशान होते हैं। वो सब युंग और वॉन के आगे खड़े हो जाते हैं। बच्चे उनको घूर रहे होते हैं। युंग बोलती है, तो तुम हो, तुम्हारे बारे में दुनिया को बताऊंगी। उधर वॉन डायरेक्टर से पूछता है, तुम्हारे हाथ के निशान गायब हो गए, मेरे क्यों नहीं हुए? वो बोलता है, मैंने अपने निशान किसी और को दे दिए। युंग के सामने लड़के की बहन होती है, वो अपने हाथ में खरोच दिखाती है। लड़की युंग के सामने एक काली डायरी रख देती है, बताती है, मुझे अपने पिताजी के चीजों से मिला, इसमें बच्चों की सर्जरी की तारीख है। युंग बोलती है, सर्जरी की तारीख मतलब ऑर्गन ट्रैफिकिंग। लड़की कहती है, सबूत मिटाने के लिए उन्होंने बच्चों को जिंदा दफनाया। बुड्ढा वॉन से पूछता है, तुम ये श्राप किसको दोगे? युंग को वॉन का फोन आता है। वो बोलता है, मेरा फोन खो गया है, इसलिए फोन और नंबर दोनों नए हैं। वॉन बोलता है, उस दिन जो तुमने कहा था वो एकदम सही बात थी। युंग बोलती है, one seven six four zero eight one six, सही कहा ना मैंने? वॉन कहता है, सही कहा। फिर वॉन खामोश हो जाता है, कहता है, युंग मुझे माफ करना, मुझे भी जिंदा रहना है। वॉन के निशान गायब हो जाते हैं और युंग के हाथ में निशान आ जाते हैं।
डायरेक्टर बोल रहा होता है कि श्राप किसी को देना आसान नहीं है, उसको बच्चे के बारे में मालूम होना चाहिए। दूसरा, देने वाले की कठोर इच्छा शक्ति होनी चाहिए। उसके सामने युंग होती है। युंग की बॉस ने उसका आर्टिकल अपने नाम से छपवाया होता है। एचआर बोलता है, बॉस चाहते हैं तुम रिजाइन करो। युंग मेट्रो में ये सब सोच रही होती है। युंग ऑफ़िस जाती है, उसके हाथ में लिफाफा होता है। वो बॉस को दिखाते हुए बोलती है, तुम्हें यही चाहिए था ना? युंग कहती है, मुझे लड़ने का कोई शौक नहीं है, पर अनाथ आश्रम का सच तुम पहले ही जानती थी। यूंग ये भी कहती है कि वो ऑर्गन ट्रैफिकिंग छुपाना चाहते थे, इसलिए उस जगह पर उन्होंने जल्दी काम किया। बॉस कहती है, क्या बकवास है? यूंग बोलती है, इस्तीफा चाहिए तो पढ़ना होगा। बॉस कागज़ उठाकर बोलती है, ज़ीरो एट वन सिक्स। खुश? यूंग इस्तीफा टेबल में रखते हुए बोलती है, बहुत खुश, काफ़ी आसान था। जाते हुए वो अपना हाथ देखती है, निशान गायब हो जाते हैं। उधर उसकी बॉस निशान देखकर डर जाती।